दोस्तों, कई बार एक छोटी सी स्टोरी, छोटी सी बात भी ज़िंदगी में बहुत बड़ा मैसेज दे जाती है। तो मैं ऐसी ही एक स्टोरी आपके साथ आज शेयर करना चाहता हूँ, जो मुझे लगता है हमारी ज़िंदगी में एक बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज हमें दे जाएगी। बाहर बारिश हो रही थी और अंदर क्लास चल रही थी। तभी teacher ने बच्चों से पूछा, अगर तुम सभी को सौ सौ रुपये का नोट दिया जाए तो तुम सब क्या खरीदोगे? किसी ने कहा, मैं वीडियो गेम खरीदूंगा। किसी ने कहा, मैं क्रिकेट के लिए बैट खरीदूंगा। किसी ने कहा, मैं अपने लिए एक प्यारी सी गुड़िया खरीदूंगा। तो किसी ने कहा, मैं बहुत सी चॉकलेट खरीदूंगा। एक बच्चा कुछ सोचने में डूबा था। तभी teacher ने उससे पूछा, तुम क्या सोच रहे हो, तुम क्या खरीदोगे? बच्चा बोला, teacher जी, मेरी माँ को थोड़ा कम दिखाई देता है, तो मैं अपनी माँ के लिए एक चश्मा खरीदूंगा। teacher ने पूछा, तुम्हारी माँ के लिए चश्मा तो तुम्हारे पापा भी खरीद सकते हैं, तुम्हें अपने लिए कुछ नहीं खरीदना? बच्चे ने जो जवाब दिया उससे teacher का भी गला भर आया। बच्चे ने कहा, सर, मेरे पापा अब इस दुनिया में नहीं है। मेरी माँ लोगों के कपड़े सिलकर मुझे पढ़ाती है और उसे कम दिखाई देने की वजह से वो ठीक से कपड़े सिल नहीं पाती, इसलिए सर मैं मेरी माँ को चश्मा देना चाहता हूँ ताकि मैं अच्छे स्कूल में पढ़ सकूँ और बड़ा आदमी बन सकूँ और माँ को सारी सुख सुविधाएँ दे सकूँ। teacher बोला, बेटा तेरी सोच ही तेरी कमाई है, यह ले सौ रुपये मेरे वादे के अनुसार, और ये सौ रुपये मैं तुम्हें उधार दे रहा हूँ, जब कभी कमाओ तो लौटा देना। और मेरी इच्छा है तू इतना बड़ा आदमी बने कि तेरे सर पर हाथ फेरते वक्त मैं धन्य हो जाऊं। बीस वर्ष के बाद स्कूल के बाहर बारिश हो रही थी और अंदर क्लास चल रही थी। अचानक स्कूल के आगे जिला कलेक्टर की बत्ती वाली गाड़ी आकर रुकती है। स्कूल स्टाफ चौकन्ना सा रह जाता है। स्कूल में सन्नाटा सा छा जाता है। मगर तभी वह जिला कलेक्टर एक वृद्ध teacher के पैरों में गिर पड़ता है और कहता है, सर, मैं उधार के पैसे लौटाने आया हूँ। पूरा स्कूल स्टाफ दंग रह जाता है। वृद्ध teacher झुके हुए नौजवान कलेक्टर को उठाकर बाजू में कस लेते हैं और रो पड़ते हैं। दोस्तों, मशहूर होने पर मगरूर मत करना, साधारण रहना, कमज़ोर मत बनना। वक्त बदलते देर नहीं लगती, शहंशाह को फ़कीर और फ़कीर को शहंशाह बनने में देर नहीं लगती। दोस्तों, होप ये छोटी सी कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल को भी। अपना कीमती समय देने के लिए।